गुट मॉर्निंग फ्रेंट्स जैय मातादी कैसे हैं आप सभी आसा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे आपके अपने यूटूब चैनल नीलमिस्रा ब्लाग में स्वागत है फ्रेंट्स तो मॉर्निंग के साड़ी चार बज रहे हैं और यहां पर मैं थोड़ा सा मॉर्निंग वाक करने लग गई हमने कार तहलने के बाद आए तो फिर जो भी है थोड़ा सा अंदर का काम हमने निप जा चुकी है तो फिर अभी हमारा काम थोड़ा बढ़ गया है क्योंकि बाहर के काम के साथ साथ अब घर के अंदर का भी काम देखना पड़ेगा जो की स्रिष्टी है बिटिया रानी हमारी तो फुल सपोर्ट करती हैं लेकिन मॉर्निंग में उसे मैं जल्दी नहीं जगाती जो भी काम होता है उसको निप्टा लेती हूं तो अभी हमारा जो अंदर का काम है जाड़ू पोचा जो भी है कुछ साब सारा काम हो चुका है और इतना उजला हो गया है जैसे कि उन कामों को निप्टाने में और अभी आहां बाहर का जाड़ू लगा लेते हैं क्योंकि काफी लेंथी हो जाता है अगर हर जगह का क्लिफ सूट करें क्योंकि काम इतने ज्यादा होते हैं मौनिंग में उठते ही सारे काम में लग जाते हैं और चोटे-चोटे क्लिफ ही सूट करते करते वीडियो काफी लेंथी हो जाता है तो कहीं कहीं का जो भी क्लिफ होता है उसको भी हावा आप देख सकते हैं लेकिन दोपर का जो टाइम होता है फ्रेंस इतनी चिलचिलाती सी धूप होती है काफी तेजवाली गर्मी होती है बिल्कुल बरदास नहीं होता है और चार बजे से थोड़ा मौसम ठंडा होने लगता है तो उधर हमारा जो भी जाड़ोडू का क उसको निपटाने के बाद हम दलिया चड़ा दिये थे दलिया हमारा उबल चुका है अच्छे से इसको फ्राई करेंगे खिचरी जैसा इसको बनाएंगे तो फिर अभी इसको तयार कर लेते हैं और जो भी जैसे काम होता है सारे काम को निपटाने के बाद सनी के पापा को भ निकाल देते हैं क्योंकि ओखा लेंगे इसके बाद से उनको दवावा दे देंगे उनको नास्ता देने के बाद अब आ चुके हैं इधर कमरे का जो भी बेट सीट इकरा बिकरा सा पड़ा है फ्रेंस इसको हम सही से कर देंगे और जो भी बेट सीट इसके उपर है इसको हम जै तो पर उसको भी देखना है कि कौन सा धुलाए कौन सा नहीं धुराए क्यूंकि अब जो भी अंदर का काम होता था सभी काम Belgisch अब इस टाइम पे नहीं है तो फिर जैसा मेरा पहले का जो भी routine था अपने routine पे आचुके हैं आज से क्योंकि पहले का यही routine था सारे काम को करने के बाद फिर वही किचन में नाजता समय से नाजता उसके बाद से फिर हमारा जो भी अगर लिपाई पुताय का काम छुटा रहत नहीं तो फिर दुबारा से ही नहाना पड़ेगा तो आज तो हम नहीं कर पाए हैं क्योंकि फटापट से जो भी मॉर्निंग का नास्ता और दवावागा हम क्योंकि सनी के पापा को भी नहलाना पड़ता है मॉर्निंग में अपने साथ साथ उनका भी पूरा हर एक चीज का ध्यान देना पड़ता है तो फिर इसलिए हमने का अभी इस काम में अगर हम थोड़ा सा सोचेंगे कि अभी लिपाई पुताई भी निप्टाले तो फिर लेट हो जाएगा हमें सारे काम में देर हो जाएगा तो इसलिए हमने लिपाई पुताई का काम पीछे कर दिया नहाने के बाद करेंगे उससे पहले का जो भी काम है नहाने के बाद हमने नास्ता उस्ता तो हो चुका है अब इधर हम कमरे का जो बेड है उसको भी ठिक कर दिये फिर दूसरा बेड सिट लगा दिये जो भी गंदा स बेट सिट था, उसको लिए उसको हटा दिये उसका मुरय का जाडू भी हो चुका है आज चुके है किचन में थोड़ा सा नास्ता हुआ है तो तो थोड़ा सा जैसे जो भी गंदा सा दिख्रा है थोड़ा सा आपसाफ़ा IV उपर कांटर भी हम कर दिये और नीची से काउंटर जो है वहां से गिरा और पूरा नीचे धकन खुल गया तो रात के टाइम पे चुहे लोग काफी जैसे इधर-दर समान गिराते रहते हैं तो धकन खुलने के बाद तो विनिगर सारा फैल गया पूरा फर्स पे जहां जहां तक गया है वहां पूरा निसान पढ़ बहुत कितना भी धुलाई किया हमने सफाई किया लेकिन नहीं चुटा जो भी है उसका धबा तो फिर उसको ऐसे ही छोड़ दिया है और जाड़ पूछा का काम कर देते हैं और यहां पर मॉनिंग का काम तो हो गया था सुवी सबे ही हमने जाड़ और पूछा का अंदर का पड़ेगा थोड़ा बहुत खाय तो नहीं जाता है मॉनिंग में बिल्कुल भी भूख नहीं लगता है लेकिन हमने का दो चार चाम मची खा लेते हैं फिर इसके बाद से काम पर लगते हैं और यहां साफ सफाई जाड़ू का काम करने के बाद तुरण से अपना लिपाई क काम सुरू करेंगे और यहां विटिया रानी अपना कपड़े धुलाई की क्योंकि जो भी है देख सकते हैं धरी और इस अभी कुछ यहां पर धुल कर डाल दी हैं और जितना बेट सीट हम लाकर रखे थे उसको भी धुल दी हैं और अब यहां पर जो भी नास्ता का बरतन ह हो गया था उसको धुल ले रही हैं धुलने के बाद फिर नहाएंगी सारा जो आंगन है उसका धुलाई करके और अभी हम लिपाय पुताई करेंगे तो हम साम को नहाएंगे दुबारा सा क्योंकि फिर से अभी हमें काफी सारे काम होंगे अभी हम जो भी है वीडियो का अप पाई पुताई अपने जो काम होते हैं हमारे ब्लोग के उसमें भी हमें काफी टाइम लगता है तो उन काम में हम लग जाएंगे अब यहां हम आचुके हैं इसमें एक पोतिनी मिटी है तो इसमें हमने थोड़ा सा जो पीली मिटी है उसको हमने एड़ कर दिया है थोड़ा सा दिवाल एकदम खराब दिख रहा है तो उसका पुताई करेंगे अज काफी टाइम के बाद ब्रामदे का पुताई कर रहे हैं हम तो आप सभी वीडियो को फूल इंजॉई कीजिएगा और वीडियो हमारा थोड़ा सा भी पसंद आये आप सभी को फ्रेंज तो एक लाइक दे क का नोटिफिकिशन सबसे पहले आपको ही मिले और यहां पर बहुत ही अराम से बिल्कुल भी वीडियो को फास्ट नहीं की हुए है क्योंकि हमें पता है हमारी बहुत सारी बैनों को यह मिट्टी का पुताई काफी पसंद है तो इसलिए वीडियो फास्ट नहीं करेंगे क्य हम बिल्कुल बोर नहीं होते हैं अच्छे से डेली ब्लॉग बनाने की क्योसिस करते रहें और कल कब जो ब्लॉग है फ्रैंस नहीं जा पाया आप सबी TAK क्योंकि नेटवर्क बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा था तो जो भी है आज का ब्लोग है फ्रेंस कल का ब्लोग हमने इसकी फी कर दे हमने का छोड़ते हैं और आज का ब्लोग है कि कि आप सभी को पता ही है डेली का जो भी होता है मौर्णिंग से लेकि दो पहर तक या साम तक का क्लिफ आप सभी को हम डेली डेली का क्लिफ सेयर करते है तो आज है दिन शुक्रवार का और तारिक 28 जून है साइट फ्रेंस तो वस अप के लिए हमने कलेंडर पे ध्यान नहीं दिया है और अपने काम में लगे हुए हैं तो मॉर्निंग से और यहां पर अब आ चुके हैं हम दिवाल का इधर का इस साइट का हमारा पुताई करीबन ह वही चुका है थोड़ा सा रह गया है तो ब्रामदे का चारो साइट का जो दिवाल है प्रेंस तो उसका हमें पुताई करना है आज ब्रामदे का साफ सफाई लिपाई पुताई अच्छे से कर देंगे इसके बाद से फिर जो है जो पुराना रस्मी घर है हमारा ओ भी थोड लेकिन जब तक छपड रहेगा बारिस होगा थोड़ा उसमें पानी जाएगा तो गंदा सा दिखेगा बारिस खुलने के बाद तो फिर बड़ा ही अजीब लगता है हमें तो बारिस होते रहता है जगा फर्स जो भी है खराब होते रहता है उसको साफ सपाई में हम लगे रहत जो लिपाई पुताई का काम होता है वहां उसको करते हैं तो बस यही है और वैसे तो जो भी घर के अंदर का जो साफ सफाई का काम होता है प्रेंस तो सारा काम तो बहुका ही होता था बाहर के ही काम इतने हाड थे हमारे की हम ठक जाते थे लेकिन अभी के टाइम पे थोड़ा फिर थोड़ा ज़्यादा ही दर्द करने लगा है तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए ही अपने काम को हम करते जा रहे हैं और इसके लिए भी हमारे मंजीला बहन का हमें कमेंट आया था और काफी सारी शिष्टर हैं जो कि उनका कमेंट आता है और मंजीला बहन हम हमसे काफी टाइम से जुड़ी हुई है तो उनको पता है फ्रेंस कि जो भी हम जैसे समय पर हमारे अंदर जो बदलाव होते रहता है हम किस तरीके के हाल में रहते हैं सभी कुछ हमारे जो पुराने फ्रेंस से जुड़े हुए होते हैं उनको पता ही होता है तो काफी उन्होंन हाट के काम करते आ रहे हैं continue काफी टाइम से तो उनका यही कहना है दिती काम तो करिए पर अपने उपर भी ध्यान दिजिए और धूप में काम करते करते काफी काले पड़ गए हो आपने तो पहले काफी गोरे भी थे और सुन्दर भी लगते थे आपने बिल्कुल सही कहा मंजला बहन क्योंकि हमारा काम इस समय बहुत ही ज़्यादा हाड वाला काम था जो पीछे का जगह था उस जगह को हम अपने तरीके से थोड़ा साप सुथरा रखने का बहुत काफी टाइम से सपना देखते आ रहे थे ताकि हमारा वो जगह देखने लाइक हो जाए वहाँ पर बैटने लाइक हो जाए क्योंकि अभी के टाइम पर इसी धूप से हम थोड़ा डर रहे हैं कि हमें धूप ना लगे लेकिन इसी धूप के लिए ठंड में हमें तरसना पड़ता था तो इसलिए हम इतना मेनत करके उस जगह को साफ सफाई किये हैं ताकि बैटने लाइक हो जाए नहीं तो आए दिन वहाँ पर साफ विच्चू यह सब जो जानवर होते हैं फ्रेंस काफी निकलते रहते थे तो हमें डर भी लगता था साफ सफाई कर देंगे तो सही रहेगा तो ओस अपना अभी के टाइम इतने मेहनत करने पर पूरा हो गय हमारी जितनी भी बैने हैं काफी उनका कमेंट आता है कि वीडियो तो हम कभी भी बना लेंगे लेकिन पहले अपने सेहत का ध्यान रखे तो हमें बहुत अच्छा लगता है लेकिन हमें अपने सेहत के साथ साथ फ्रेंस हम आपको आज सही बता दें कि अगर हमारा थोड़ा स सबार टवेत दाउन होता है तो हम यहीं बोलते हैं यहारा हालत फोगया है तो स्रिश्टी विटिया को मकाहे काम उन्होंने किया हमें बहुती खुसी हुँा फृरेंज क्यूंकि बच्चे जब थोड़ा समस्चदार हो जाते हैं और कभी कभी जो ऐसा का समय आजाता है कि उस काम को अगर बच्चे समालने तो अपने आपको जैसे हम मा हैं तो हर मा को यही कुसी होता है कि हमारे बच्चों ने इस काम को हम नहीं कर पा रहे थे या नहीं हो पाया हमसे तो बच्चों ने कर दिया तो हमें भी बहुत ज़्यादा उस दिन खुसी हुआ था और बिटिया हमारी हर काम में सपोर्ट करती है फ्रेंस देख सकते हैं यहां हमारा साफ सफाई लिपाई पु तो आराम से हम बना लेंगे आप टेंसर मतलो और तो देखी हम अपना इधर का काम करने लग गए हैं और इसके बाद से फिर अभी जो दोपर का लेंच होगा फ्रेंस कहीं बारा साड़े बारा बजे के लमचम ही खाया जाएगा क्योंकि अभी तीन जन है ही हम सब और जो हमारी सनी सवरब हैं वो जा चुके हैं अपना चुटिया मानानी कई ब्लॉग में हमने बताया आप सभी को और बहुत ओ आज चली गई है गाओं के घर पे और यहां पर दिवाल का पुताई करने के बाद अब लाल मिटी गोबर से पुताई करेंगे नीचे का फर्स का क्योंकि थो बहुत ज्यादा नहीं कि यहां पर पानी का चीटा भी आ गया था तो बस ऐसे ही एक बार हमने बस इसमें कपड़े के डुबो लिया और इसके बासे पुताई का काम इधर कर दे रहें क्योंकि तक हम उधर अटाए थे तो तक दिवाल के साइड लगा देंगे इसके बासे फ अभी करना पड़ेगा हमें फिर दुबारा से और यहां आ चुके हैं इधर रसोई घर के सामने का जो चौकट है इधर का पहले पुताई कर लेते हैं इसके बासे फिर धीर करके पूरा ब्रांदे का पुताई इसी कलर से कर देंगे तो देखने में काफी प्यारा लगने हो भी है सारा इधर दर करने में जाड़ोरू का काम करने में इधर इतना टाइम हो गया है थोड़ा सा जैसे अभी काम के साथ साथ भीच भीच में अगर सानी की पापा अभी पीछे बैटे हैं चपड़ के अंदर तो फिर काफी अच्छा सा प्यारा प्यारा सा खुली आसमा नहीं तो फिर क्या होता था पीछी का जो लिपाय पुताई का काम होता था फ्रेंस वहां पर वह अपना बैठे रहते थे हम अपना काम भी कर लेते थे तो ऐसे में हमारा जैसे दोनों काम होता था उनका देखरेक भी करते रहते थे और हमारा काम भी होता था लेकिन अभी यहा हमेशा जैसे थोड़े थोड़े देर पर जाते रहते हैं पूशने के लिए कि कुछ ये तो नहीं थोड़ा सा बैट भी जाते हैं उनके पास ताकि वो बोर ना हूँ क्योंकि जब इंसान हर जगह घुमने फिनने वाला होता है उनका जो भी है जौब था बिदुद विभाग म चुट गया तो फिर उनके सिहत के वज़े से ही चुटा है और क्या कर सकते हैं जब अपना सिहती नहीं सही रहेगा तो कहां से हम कोई जोब कर पाएंगे या कोई भी मेनत कैसे कर पाएंगे तो बस वही बात है नहीं तो फिर वो बिलकुल भी बैठने वाले नहीं थे कभी- जो night duty भी चलता था और दिन का भी चलता था ऐसे करके गुमने फिरने वाले थे एक जग़ रहना नहीं हो पाता था उनका आया दिन विद्दूत बिभाग का ऐसा काम होता है कही ना कहीं विज़ली का जांच चल रहा है कहीं कुछ चल रहा है तो आना जाना हमेशा रहता ही था तो यही सब बात है अभी के टाइम पर एक जग्र बैठे रहते हैं तो हमें यही लगता है कि बोर होते होंगे इसलिए ज़्यादा तर उनके जैसे काम तो करते हैं बैठते नहीं हैं फिर जादा तर जहां हो रहते हैं वहीं का काम समहले की कोशिस करते हैं लेकिन यह आंगन- भी पुताई हुताई करती थी दोपार के टाइम, लेकिन क्या बताएं, उज़ादा थर पोतिनी मिटी से ही पुताई करती थी, क्योंकि पोत्री मिटी का खुस्बू उसको काफी अच्छा लगता था प्रेंस आप सभी को पता ही है इस टाइम पे जो भी जैसे प्रेग्रेंट लेडिस होती है उनको ये मिटी काफी अच्छी लगती है उसका जो खुस्बू होता है अच्छी लगती है तो उसको भी काफी मैं सूस करती थी लेकिन थोड़ा डर होता था मेरा इसलिए नहीं चूती थी क्योंकि मैं सोचती थी कि कहीं न कहीं इसको कभी हो सकता है कि कभी मुझ में डाल ले तो इसको आदत पढ़ जाएगा मिट्टी खाने का तो इसलिए मैं उसको डाटती थी कि बिल्कुल काम तो करो से जो भी तुम्हारा मन करें पृताई करो इसका खुशबू आ रहा है तो खुशबू ले सकते हो लेकίν खाना मत मिटी निकुसान करता है काफी तो इसलिये उसको मना कर देते थे लेकिन खुशबू जब ऐसा होता है फ्रेंसस तो मन पर कभी कभी कंट्रोल हो जाता है लेकिन खुस्बू जब बरदास नहीं होता है तो कंट्रोल भी नहीं हो पाता है क्योंकि उस मिटी से तो हम भी पुताई करते हैं और उस मिटी का खुस्बू जो है फ्रेंस काफी बेहतरी इंसा खुस्बू होता है पोतनी मिटी का जैसे चूले की फुनी हुई मिट्टी तो ऐसा ही उसका खुजबू होता है काफी अच्छा लगता है इसलिए मैं ध्यान देती थी कि पुताई उताई करे कभी ऐसा ना हो कि खुजबू अच्छा लग रहा है तो कभी चक न ले तो नहीं तो आदत न पड़ जाए क्योंकि कि अरी लिए मन होता थ tutto बस वही पोतनी मिटी से ही पुताई कर तीFit तो पूतनी मिटी का जो है जैसे लाल नटी गोबर का लिपाए पुताई जो होता है अच्छा लेकिन आफी जहाता है जिंए probably철ग रहे में जो जो जैसे कोबर और लाल मिटी से तो बिलकول भी हंदा चार दिन हपते बर चल जाता है तो अच्छा भी लगता है इसका पुटाई लेकिन अभी इस टाइम पे तो ज्यादा तर हमारा पोतनी मिटी का ही काम चल रहा था तो वहां तक लिपाई पुटाई करके हमने छोड़ दिया फ्रेंस क्योंकि बस अब वहां से रसुई घर का जो खूब का फोकस केमरे पर जा रहा है तो इसलिए और फिर आप सभी को हमारा ब्लॉग कैसा लगा आप सभी हमें कमेंट में जरूर बताईएगा आप सभी के कमेंट से हमारा होसला बढ़ता है फ्रेंस तो बस अब लिए फ्रेंस आज का ब्लोग यहीं पर कर लेते हैं एंड म मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यार इसी ब्लोग के साथ कल तब तक के लिए बबाई वीडियो देखने के लिए थांक्यू